They say sedans are dying, sedans का कोई फ्यूचर नहीं है। अब ये जो लोग क्लेम कर रहे हैं उनके पास में कुछ फैक्ट्स और फिगर्स हैं इसे बैक करने के लिए। पिछले एक दशक में जो हमने कॉम्पैक्ट एसयूवी स्लैश क्रॉसओवर्स का अविश्वसनीय राइज देखा है, वो ये प्रूव भी करता है कि यार लोगों को ऐसी गाड़ी चाहिए थी जो कि उन्हें अर्बन कंडीशन के हिसाब से हो, comfort ऑफर करे, ईज ऑफ ड्राइविंग ऑफर करे, और साथ में अगर कभी-कभी ख़राब रास्तों पे लेके जाना पड़े तो इतना नहीं सोचना पड़े कि भैया गाड़ी नीचे से टच हो जाएगी। और इसी वजह से वो जो हमने राइज देखा है अर्बन एसयूवीज़ का या कॉम्पैक्ट एसयूवीज़ का या क्रॉसओवर्स का, वो हमें दिख ही नज़र ही आ रहा है, जो कि होना ही था। पर दूसरी तरफ फॉक्सवैगन ग्रुप है जो कि ये बोलता है कि सेडान्स का फ्यूचर अभी भी है, बस उन्हें मार्केट कंडीशन के हिसाब से या रोड कंडीशंस के हिसाब से रेलेवेंट बनाने की ज़रूरत है। और उनका पहला जो प्रयास है वो है Skoda Slavia के रूप में, जो कि आपको एक वो क्विंटेसेंशियल सेडान वाला लुक भी ऑफर कर रही है, comfort भी ऑफर कर रही है, और साथ में वो जो स्पेस मैनेजमेंट है वो भी बहुत अच्छा है। प्लस ग्राउंड क्लियरेंस इन्होंने ऑलमोस्ट 180 mm के आसपास कर दिया है, 179 mm टू बी प्रिसाइज, जो कि आपको वो एक फ्लेक्सिबिलिटी देता है या फिर एटलीस्ट पीस ऑफ माइंड देता है कि कभी-कभी अगर आप खराब रास्तों पे लेके जा रहे हो तो भी आप लेकर जा सकते हो, ज़्यादा नहीं सोचना पड़ेगा, वो नीचे उतना ज़्यादा टच नहीं होगा। ये उनका क्लेम है। बट एक तो होता है क्लेम और एक होती है रियलिटी, और मेरा काम है क्लेम के रियलिटी चेक करना, तो वही आज हम पता लगाने की कोशिश करेंगे। नमस्कार, खमागड़ी देवियों सज्जनों, my name is Vikas Yogi, you watching icn studio and here is everything that you need to know about the brand new Skoda Slavia. Alright, तो लुक्स के मामले में क्या कुछ यहाँ पे किया गया है, जो पोजीशनिंग है उसको देखते हुए, तो पहली चीज़ जो आपको देखते नजर आई है वो ये है कि इसका ग्राउंड क्लियरेंस बढ़ाया गया है, तो वो रेज्ड आपको थोड़ी ऊपर से लगती है, तो वो हल्का सा ऊपर उठी हुई पीछे की तरफ से आपको नजर आएगी, जो कि दिखाता है कि इन्होंने वो चीज़ कॉन्शियसली की है कि भैया हमें वो ग्राउंड क्लियरेंस बढ़ाना है तो Design लैंग्वेज को हिसाब से मैनेज करना पड़ेगा। बट उसके बाद भी जो क्विंटेसेंशियल सेडान या क्विंटेसेंशियल Skoda जो लुक है, Skoda sedan जो लुक है, वो आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। वही टिपिकल आपको Skoda की ग्रिल मिलती है जिसमें कि सटली ये क्रोम का इस्तेमाल करते हैं, एक अच्छा क्रोम इस्तेमाल होता है। क्रोम का इस्तेमाल इनफैक्ट आपको जो फॉग लैम्प हाउसिंग है उसके ऊपर भी नज़र आएगा और थोड़ा डोर हैंडल पे नज़र आएगा, और पीछे की साइड अगर आप देखोगे तो बम्पर पे नज़र आएगा। बस इन कुछ जगहों पे क्रोम का इस्तेमाल है, बाकी क्लीन वो एक टाइमलेस सॉर्ट जो Design है वो ये हमेशा रखते हैं। Design के मामले में अगर आपको जानना है तो हमारा जो फर्स्ट लुक वीडियो है वो आप देख सकते हो, उसमें हमने बहुत ही बारीक तरीके से हर एक Design एस्पेक्ट के बारे में बात की है। बट आज का जो मुद्दा है वो ये है कि भैया ये जो गाड़ी आ रही है Skoda Slavia, ये किससे कॉम्पीट करेगी और डायमेंशंस वाइज क्या उनके आसपास है? तो मैं आपको पहले क्लियरली बता देता हूँ कि Skoda Slavia की जो बेंचमार्किंग है वो इसके क्लोजेस्ट राइवल और सेगमेंट का सबसे बड़ा प्लेयर होंडा सिटी को देखकर हुई है। और इसी वजह से डायमेंशंस की अगर आप बात करोगे तो दोनों में एकदम ऑलमोस्ट रत्ती भर का फ़र्क है, एक्सेप्ट फॉर टू थ्री थिंग्स। अगर लंबाई की बात करोगे तो लंबाई के मामले में ये आ, अगर होंडा सिटी से कंपेयर करोगे तो सात आठ एम एम का फ़र्क है, पर विड्थ की बात करोगे तो चार एम एम ये बड़ी है। अगर आप हाइट की बात करोगे तो अगेन दोनों में दो एम एम का फ़र्क है, मतलब ये दो एम एम होंडा सिटी जो है वो दो एम एम आपको थोड़ी सी ज़्यादा होगी, बट ये अगेन दो एम एम, चार एम एम, सात एम एम जो है वो सिर्फ पेपर्स पे अच्छे लगते हैं, इन रियलिटी दोनों देखने में काफ़ी एक जैसी लगेंगी इन टर्म्स ऑफ डायमेंशंस, मतलब लंबाई के मामले में और चौड़ाई के मामले में, इन सब मामलों में, क्योंकि रत्ती भर का फ़र्क है। जो आपको डिफरेंसेस नज़र आएंगे जो कि Slavia को एक एज देते हैं अपने सेगमेंट में, वो है कि व्हील बेस इसका सेगमेंट में सबसे बड़ा है, two six five one M M है, जो कि सेगमेंट ही नहीं, इनफैक्ट जो सो कॉल्ड बहुत सारी कॉम्पैक्ट एसयूवीज हैं उनसे भी ज़्यादा आपको ये ऑफर करती है। बूट स्पेस जो कि सेडान्स की पहचान होती है, बट बूट स्पेस आपको 521 लीटर का मिलता है। अगेन सेगमेंट में सबसे बड़ा बूट स्पेस आपको मिलता है। आ, सिटी का जहाँ तक मेरे को याद है 509 या 510 एमएम के आसपास है। तो ये तो हो गई सारे लुक्स और डायमेंशंस की बात। अब चलते हैं अंदर, और अंदर जाने से पहले एक और चीज़ जो मैं मिस कर गया था वो ये है कि 16 इंच के अलॉय व्हील्स आपको मिलते हैं, दो सौ दो सौ पाँच पचपन आर सिक्सटीन। अगेन सेगमेंट में सभी गाड़ियाँ जो है वो आपको 16 इंच के टायर्स ऑफर करती है। ऑलराइट, तो अब Interior की बात कर लेते हैं कि क्या कुछ दिया गया। कैबिन के बारे में मेरे फर्स्ट इंप्रेशंस वैसे मैं शेयर कर चुका हूँ अपने फर्स्ट लुक वीडियो में, बट वो काइंड ऑफ प्री प्रोडक्शन ये लोग बोल रहे थे और उसमें कुछ कुछ कमियां रह गई थी, कुछ कुछ जगह पे गैप्स हमें नज़र आ रहे थे जब हमने प्री प्रोडक्शन मॉडल देखा था, फर्स्ट लुक वीडियो जब हमने किया था, और कई जगह पे लग रहा था कि थोड़े फिट एंड फिनिश लेवल्स और थोड़े से बेहतर हो सकते थे, थोड़े फाइन हो सकते थे। वो एक्चुअली जब प्रोडक्शन मॉडल आया तो उसमें हमें इंप्रूवमेंट नज़र आया है, जहां पर अननेसेसरी गैप्स थे कई जगह उनको फिल करने की कोशिश की है, कई जगह पे फिनिशिंग थोड़ी सी बेहतर हो सकती थी उन्हें फाइन करने की कोशिश की है। तो ओवरऑल क्वालिटी लेवल्स के मामले में मैं ये बोल सकता हूँ कि सेगमेंट बेंचमार्क अगर आप होंडा सिटी को मानते हो तो उसके हिसाब से ये वैसी ही आपको लगेगी। मतलब आ, कई कई जगह पे एक्चुअली मटेरियल ज़्यादा फाइन आपको यहाँ पे लग सकता है, बट कुछ कुछ जगह पे कॉस्ट कटिंग आपको नजर आएगी, जैसे मटेरियल थोड़ा बेहतर हो सकता था। ये जो पार्ट है इसके अंदर मटेरियल जो है वो मुझे लगता है कि ज़्यादा लॉन्ग लास्टिंग टाइप नहीं है। अब ये पता नहीं कि मैं आ, मतलब ये तो फ्यूचर डिसाइड करेगा, बट मटेरियल थोड़ा सा बेहतर यहाँ पे शायद हो सकता था, तो यहाँ पे कॉस्ट कटिंग हल्की फुल्की है। But fit and finish levels overall, जो ओवरऑल स्टर्डीनेस जो आप एक्सपेक्ट करते हो Skoda से, वो आपको यहाँ पे दी गई है। रैपिड से अगर मैं कंपेयर करूँ, क्योंकि रैपिड बहुत सालों तक सेडान रही है उस वाले स्पेस में, वो बहुत ही स्टर्डी फील होती है। यहाँ पे ऐसा नहीं कि स्टर्डी फील नहीं होती है, बट जस्ट कि वो मेरे पर्सनल, मुझे पर्सनली ऐसा लगता है कि वो थोड़ी सी ज़्यादा स्टर्डी लगती थी। ये वाली थोड़ी फाइन है, कलर कॉम्बिनेशंस बहुत अच्छे रखे गए हैं, क्लीन लेआउट यहाँ पे रखा गया है। आ, उसके अलावा अगर आप बात करोगे कि Modern Features जो आपको दिए गए हैं, जो आप एक्सपेक्ट करते हो एक मॉडर्न Skoda से, तो आपको एक बड़ी Touchscreen दी गई है। I think नौ इंच की Touchscreen है ये।
और बहुत ही फ्लूइड है, जो कि जनता को चाहिए भी होती है आज की तारीख में। एप्पल कारप्ले और एंड्रॉइड ऑटो आपको फीचर्स दिए गए हैं, कुछ कुछ कनेक्टेड फीचर्स भी दिए गए हैं, जो कि आप स्मार्ट कनेक्ट जो इनकी ऐप है, Skoda स्मार्ट कनेक्ट ऐप जो है, उसको इंस्टॉल करके फिर आप कर सकते हो। वो हमने अभी हमने टेस्ट नहीं किया है, कभी लंबे टाइम के लिए गाड़ी आएगी तब हम उसके बारे में बात करेंगे। आ, बाकी स्टीयरिंग व्हील जो नई स्कोडाज में हमने देखी है वैसी ही आपको यहाँ पे नज़र आती है। टिल्ट और टेलीस्कोपिक एडजस्टमेंट दिया गया है। स्टीयरिंग व्हील एक्चुअली होल्ड करने में बहुत अच्छी है, हमने थोड़ी देर के लिए चलाई भी है। अब जब Performance के बारे में जब बात करेंगे तब उसके बारे में और थोड़ी सी बात करेंगे, बट क्वालिटी लेवल्स एक्चुअली काफ़ी अच्छे लग रहे हैं। यहाँ पे जो लेदर इस्तेमाल किया गया है, मतलब जहाँ जहाँ आपका हाथ जा रहा है बेसिकली जो टच पॉइंट्स हैं वहाँ पे अच्छे मटेरियल आपको नज़र आएंगे। जैसे कि यहाँ पे भी हल्का सा लेदरेट, मतलब प्रॉपर लेदर नहीं, लेदरेट का इस्तेमाल किया गया है, तो ये एक अच्छी फील आपको देता है। बाकी कॉम्बिनेशन रखा गया है कि mostly hard plastics but finishing levels अच्छे, और जहाँ जहाँ आपके टच पॉइंट्स है वहाँ पे लेदरेट का इस्तेमाल, जैसे यहाँ पे आप हाथ रखते हो तो लेदरेट, यहाँ पे आप रखते हो तो एक मटीरियल लेदरेट का टाइप का आपको दिया गया है। तो वो चीज़ें अटेंशन टू डिटेल जो है वो आपको यहाँ पे नज़र आएगी। अगेन मैं थोड़ा डिविएट हो गया था, बट Modern Features की जब बात कर रहे थे तो Touchscreen आपको दे दिया गया है। वायरलेस चार्जर जो कि एक नॉर्म बन गया है वो आपको यहाँ पे दे दिया गया है। आ, उसके अलावा एक चीज़ जो टाइप सी जो है, मतलब वो अब क्योंकि फ्यूचर रेडी इसे बनाना है तो फ्यूचर रेडी बनाने के हिसाब से इन्होंने टाइप सी दे दिया गया है, टाइप ए नहीं दिया गया है। एसी की अगर मैं बात करूं, जो कि मैंने, क्योंकि हम एक Goa के ह्यूमिड मौसम में गाड़ी को चला रहे हैं, तो एसी का एक चीज़ जो आप नोटिस करोगे वो ये है कि 22 तक, मतलब थोड़े कैलिब्रेशन, मुझे ऐसा लगा कि थोड़ा कैलिब्रेशन थोड़ा बेटर हो सकता है। 22 डिग्री सेल्सियस तक जब आप चला रहे हो तो ठीक ठाक आपको कूल डाउन कर देता है, बट जैसे ही यूजुअली मैं, मेरे जैसे लोग जो होते हैं वो 23 24 पे रखते हैं एसी को, पर जैसे ही 23 पे लेकर आते हो तो तुरंत वो बोलते हैं ना जज्बात बदल जाते हैं, वैसा वाली चीज़ आ जाती है कि 22 तक एकदम कूल डाउन रख रहा है आपको, लो आपको रखना है, ऑटो पे आप छोड़ दीजिए, 22 से नीचे रख लीजिए। पर जैसे आप थोड़ा बढ़ाओगे, क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं चाहिए होता है, आ, फिर वहाँ पे वो गर्म करने लग जाता है, मतलब वो प्रॉपरली कैलिब्रेशन शायद थोड़ा बेहतर हो सकता था। उसके अलावा आपको वेंटिलेटेड सीट्स दी गई है, अगेन एक Modern फीचर जो कि हम मॉडर्न कार्स में एक्सपेक्ट करते हैं। ऑटो इंजन स्टार्ट स्टॉप आपको दिया गया है। मान लीजिए आपकी गाड़ी आपने आ, किसी रेड लाइट पे आए हैं तो गाड़ी रुक जाएगी, जैसे आप एक्सेलरेटर पे पाँव रखोगे तो वापस से गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी, तो वो ऑटो इंजन स्टार्ट स्टॉप है, उसको बंद करना हो तो आप यहाँ पे कर सकते हो। लॉक अनलॉक का बटन आपको यहाँ पे दिया ही गया है, अगेन आप जो एक्सपेक्ट करते हो। ट्वेल्व we power socket का एक यहाँ पर भी दिया गया है, मतलब वो सारा सामान का ध्यान रखा गया है कि जो टेक टेकी जो जनता है उनके लिए कई सारी चीज़ें यहाँ पे दी गई है। उसके अलावा क्या है, उसके अलावा सीट्स जो हैं मुझे कंफर्टेबल एक्चुअली लग रही है, और मुझे एक्चुअली ऐसी ही सीट्स पसंद आती हैं। मतलब बहुत सारी गाड़ियों में देखा है कि इधर वो बहुत ज़्यादा इतना ज़्यादा सॉफ्ट होता है जो कि लॉन्ग ड्राइव्स के लिए अच्छी बात नहीं है और वैसे भी ओवरऑल अच्छी बात नहीं है। कुछ जगह होता है बहुत ज़्यादा हार्ड हो जाता है। एक प्रॉपर जो मिश्रण है वो इन्होंने देने की कोशिश की है। बहुत अच्छा साइड सपोर्ट भी आपको नज़र आ रहा है और आराम से मेरे हिसाब से एवरेज इंडियन हाइट मेरी है तो मेरे को तो कोई दिक्कत हो नहीं रही है इन टर्म्स ऑफ बैठने में। इनफैक्ट मेरे से बड़े भी अगर लोग हैं तो उनको दिक्कत नहीं आती है। दिक्कत एक है अर्गोनॉमिक जो मुझे नज़र आई है। जब मैं ये सीट बेल्ट लगा रहा हूँ तो यहाँ पे ना इसको थोड़ी सी बेटर पोजीशन की जा सकती है। जैसे मान लो अगर आपने हल्का सा इसको आगे कर लिया है तो तो और ज़्यादा दिक्कत हो जाती है। पीछे करके आप लगा लीजिए तो हो जाएगा काम, बट थोड़ा सा बेटर यहाँ पे मैनेज किया जा सकता था। और ये अगर आपकी विड्थ अच्छी खासी है, मतलब आप ज़्यादा अच्छी खासी फिजिक के हैं, तो फिर उस टाइम पर तो ये मैनेज करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर जो है उसके भी कलर कॉम्बिनेशन जो है बहुत अच्छे लगते हैं, तो आपको ऐसा नहीं लगता है कि अननेसेसरी बहुत सारी चीज़ें नहीं हैं यहाँ पे। मिनिमलिस्ट रखा गया है इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर को, जो कि मेरे हिसाब से एक बहुत अच्छी बात है। आपको एवरेज फ्यूल इकोनॉमी जो देखनी हो वो आप देख सकते हो। इंस्टेंट जो इकोनॉमी होती है, मतलब जो ऑन द गो जो आप कितनी फ्यूल इकोनॉमी आपको ऑफर कर रहा है, जो Mileage जो ऑफर कर रहा है वो आप देख सकते हो। uh, बाकी ऑयल टेम्परेचर, ऑडियो की सेटिंग्स अगर आपको यहीं पे चाहिए, फ़ोन की सेटिंग्स आपको चाहिए, तो वो सब आप यहाँ पे एडजस्ट कर सकते हो। आपकी आंखों के सामने होगी तो बार बार आपका ध्यान नहीं हटेगा। एक चीज़ जो कि फीचर्स के मामले में अगर मैं आपको बात बताऊं तो ट्रैक्शन कंट्रोल आपको दिया गया है, ऑफकोर्स आपको क्रूज कंट्रोल दिया गया है। टायर प्रेशर मॉनिटरिंग सिस्टम ये बोलते हैं, बट वो बहुत ही बेसिक एक सिस्टम है जिसके अंदर आपको रीडिंग्स नहीं बताता है कि हर टायर में कितना प्रेशर है। आपको ये ये तब बताएगा अगर किसी टायर में हवा कम होगी तो यहाँ पे इंडिकेट कर देगा, बट अगर हवा कम नहीं होगी तो इंडिकेट नहीं करता। आपको चेक करना होगा कि कितने टी टायर प्रेशर है, तो वो नहीं दिखाएगा। तो बहुत ही बेसिक टाइप का वो सेटअप आपको यहाँ पे दिया गया है। एक और चीज़ जो कि ये बोलते हैं रिक्यूपरेशन, एक ये फंक्शन है जो आइडल स्टार्ट स्टॉप सिस्टम के साथ में दिया जाता है, जो कि ये बोलते हैं कि जब भी आप ब्रेक सप्लाई करते हो तो उस वक्त आपको आ, मतलब आपकी जो बैटरी है, कार की जो बैटरी है, उसको चार्ज करने का काम करता है। तो वो आइडल स्टार्ट स्टॉप सिस्टम के साथ में बैटरी रीजनरेशन का भी जो फीचर है वो आपको दे दिया गया है। एक और चीज़ जो कि मुझे काफ़ी अच्छी लगती है, मोस्ट मॉडर्न कार्स में होनी भी चाहिए, ऑटो डिमिंग IRVM आपको दे दिया गया है, तो रात में भी गाड़ी चला रहे हो तो आंखों पे बहुत ज़्यादा लाइट नहीं आती है। और सनरूफ एक जो फीचर है जो कि हम मतलब इस टाइम पे सबसे ज़्यादा डिमांड वाला फीचर है, तो इन्होंने भी दे दिया है वो। बाकी safety फीचर्स का भी बहुत ज़्यादा ध्यान रखा गया है। एक चीज़ आप नोटिस करोगे जो Skoda की हमेशा से एक फिलॉसफी रही है कि ये हमें ये क्लेम करते हैं कि प्लेटफॉर्म इनका जो है वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग है और कोई भी क्रैश वर्दीनेस को पार कर सकता है, बट अगेन उसके लिए कोई third party agency, global NCAP जैसी एजेंसी या फिर कोई और एजेंसी ही इस पर कमेंट कर सकती है। बट एक तो प्लेटफॉर्म प्लेटफॉर्म के अलावा जो safety फीचर्स हैं एक्टिव पैसिव वो बहुत सारे दे दिए गए हैं। कंप्लीट फीचर्स की लिस्ट आपको यहाँ पे नजर आ जाएगी, बट मोटे मोटे तौर पे मैं आपको बताऊँ तो A B S plus E B D तो ऑफकोर्स आपको दिया ही जाता है, सिक्स एयर बैग्स आपको दिए जाते हैं, फिर आपको एक ब्रेक डिस्क वाइपिंग ये बोलते हैं वो आपको दिया जाता है, ट्रैक्शन कंट्रोल मैं आपको ऑलरेडी बता ही चुका हूँ।
मल्टी कोलिजन Braking है। तो ओवरऑल लोडेड किया गया है इस गाड़ी को Safety फीचर्स के मामले में। और जो बेस वेरिएंट है, बेस वेरिएंट में भी आपको ये सब फीचर्स मिलते हैं, जो कि बहुत ही कमाल की बात है। हाँ, ऑफकोर्स वहाँ पे एयर बैग्स जो हैं, मतलब नंबर ऑफ एयर बैग्स आपके दो ही हो जाएंगे, बट ये सभी फीचर्स एज स्टैंडर्ड अगर आपको मिल रहे हैं, जो कि दिखाता है कि इनका कमिटमेंट Safety को लेकर अब भी, भी है। सो इन दी एज जब सभी लोग जे बी एल्स, आर्केमिस और आपको बोस जैसे म्यूजिक सिस्टम या साउंड सिस्टम आपको ऑफर कर रहे हैं, Skoda has gone with their own sound system, it's called Skoda Sound. और मुझे एक्चुअली सुनने में ये काफ़ी अच्छा भी लग रहा है। I am not an expert honestly कि जो मैं हर एक चीज़ आपको बताऊं कि बेस इतना होना चाहिए, कम होना चाहिए, वो मेरा डोमेन नहीं है। बट यूजुअली जब आप सुनना शुरू करोगे तो आपको लगेगा कि हाँ, बहुत ही रिच साउंड आपको ये ऑफर कर रहा है और जितनी आपको ज़रूरत है उतना तो आपको डेफिनेटली ऑफर कर रहा है। एक चीज़ आपको रिवर्स लेना है तो प्रेस कीजिए और फिर आप इसे धकेलिए तो रिवर्स एक्टिवेट हो जाएगा, रिवर्स कैमरा एक्टिवेट हो जाएगा। और देखोगे कि थोड़ा सा ओवर सैचुरेटेड ये है, तो मतलब क्लैरिटी वाइज थोड़ा सा और बेहतर होता तो मज़ा आ जाता। रात में कैसा है, जब रात में चलाएंगे तब बताएंगे, आ, क्योंकि अभी हम सिर्फ दिन में इसे चला रहे हैं। बट ये ओवर सैचुरेशन थोड़ा सा कम और क्लैरिटी थोड़ी सी बेहतर हो जाती तो कुछ और, वो बोलते हैं ना कि आ, सोने पे सुहागा हो जाता। थर्ड का साउंड, ये मतलब ये Skoda की पहचान है, मतलब फ़ोक्सवैगन गाड़ियों की पहचान है। अच्छा मटेरियल यूज़ हुआ है और काफ़ी रीअश्योरिंग सा साउंड है। बट उसके बारे में बात अभी हम नहीं कर रहे, अभी हम बात कर रहे हैं Rear seat की। और Rear seat में जैसे आपको नजर आ रहा होगा कि मैं अकेला नहीं हूँ, मेरे साथ में निखिल हैं जो कि गाड़ीफाई टीम से हैं। और गाड़ी में इसलिए हैं क्योंकि इनकी हाइट हम में से सबसे बड़ी में से है, छः एक इनकी हाइट है और इस वजह से यहाँ पे बैठे हैं और अपना एक्सपीरियंस शेयर करेंगे कि भैया कैसा इनको लग रहा है ओवरऑल। तो निखिल बताइए कि कैसा लग रहा है आपको,
अ, तो बेसिकली ये जो सीट है, मेरी हाइट जैसे कि भैया ने बताया सिक्स वन है और ये सीट मैंने अपने हाइट के अकॉर्डिंग सेट करी है। तो अ, जो नी रूम है ये एक्चुअली काफ़ी अच्छा है because और इस सीट के नीचे प्रॉपर थोड़ा स्पेस है, तो लाइक पाँव वाँव मैं अपने फैला पा रहा हूँ। लेकिन दिक्कत है हेडरूम की, because मेरी थोड़ी पीठ में थोड़ा इशू है, तो मुझे थोड़ा ये जो लोअर पोर्शन है मुझे यहाँ सपोर्ट चाहिए होता है। जब मैं ऐसे बैठता हूँ तो यहाँ मुझे बिल्कुल भी हेडरूम नहीं मिल रहा है। इनकेस अगर कोई बम्प आता है तो हंड्रेड परसेंट मेरा सर ऊपर टकराएगा। अगर मैं थोड़ा सा लीन होके बैठता हूँ, हाँ, तो उस केस में लाइक ठीक है, आपको मतलब ठीक ठाक हेडरूम थोड़ा बहुत मिल जाएगा, लेकिन अगर कोई शार्प बम्प होगा तब भी थोड़े बहुत चांसेस रहेंगे कि सर टकराए।
जो कि मोस्ट लोग बैठते हैं,
अदरवाइज शोल्डर रूम अच्छा है, थाई रूम, थाई सपोर्ट अगर थोड़ा सा और इम्प्रूव होता तो लाइक मेरी हाइट के अकॉर्डिंग मैं बता रहा हूँ, तो शायद थोड़ा सा और अ, अच्छा होता है यहाँ पे।
तो छः एक के हिसाब से या छः फुट के लोगों के हिसाब से हमें मिल गया कि कैसा होना चाहिए यहाँ पे और इनको कैसा लगा। यूजुअली सेडान्स के साथ में हम वो चीज़ देखते भी हैं कि स्पेशली ये वाला जो पार्ट Rear seat में अगर आपकी हाइट ज़्यादा है तो कई बार दिक्कत होती है, but most for most Indians जिनकी एवरेज हाइट पाँच आठ, पाँच नौ, पाँच दस तक भी है, I don't think कोई दिक्कत होने वाली है। मैं मेरे हिसाब से अगर बताऊं, I am not a tall person, but ये वाली सीट मेरे हिसाब से एडजस्टेड है, मतलब पाँच आठ के हिसाब से एडजस्टेड है एक्चुअली।
मैं पाँच छः हूँ और मेरे को तो मतलब इतनी जगह मिल रही है कि आगे बच्चा बैठा सकते हो आप। <laughs> बहुत बहुत जगह है। थाई सपोर्ट मेरे लिए ठीक ठाक है, आ, मतलब एक्चुअली अच्छा है, तो मतलब पाँच सात पाँच आठ तक के लिए भी अच्छा होना चाहिए। और हेडरूम की मेरे को कोई दिक्कत एक्चुअली है नहीं, जबकि मैं भी काफ़ी अपराइट बैठता हूँ और अगर आप थोड़े से चौड़ में बैठते हो तो, तो कोई दिक्कत होती ही नहीं है। तीन लोग बैठ पाएंगे, क्या लगता है आपको?
तीन तो शायद नहीं बैठ पाएंगे because यहाँ पे लाइक उतना ज़्यादा स्पेस नहीं है कि तीन खड़े लोग बैठ पाएँ या जिनकी हाइट अगर फाइव एट से ऊपर है वो लोग बैठ पाएँ। हाँ, थर्ड अगर थोड़ा पतला है या फिर हाइट कम है तो शायद यहाँ बैठ सकता है।
ये मेरा रेफरेंस दे रहे थे कि अगर मेरे जैसे होंगे तो तीन आराम से बैठ जाएंगे, या पाँच छः पाँच सात वाले होंगे तो आराम से बैठ जाएंगे। वैसे एक्चुअली मुझे वेट के मामले में कोई कमी कोई खास लगी नहीं है, एक्चुअली अच्छी है। और दो लोग बैठ रहे हैं तो सेंटर आर्मरेस्ट आपके लिए दिया गया है, चंकी आर्मरेस्ट है, हम दोनों आराम से रख पा रहे हैं, और दो छोटी बॉटल्स रखने की आपके पास में जगह दी गई है। So overall I think they've done a pretty good job according to me. अगर निखिल के जैसे लोग, लंबे लोग बैठेंगे तो फिर थोड़ी बहुत परेशानी और दो ही लोग बैठ पाएंगे। और ये तो हो गई Seating comfort की बात। कुछ एक चीज़ें और जो इनके सिंपली क्लेवर टच जिसे आप बोलते हो, जैसे कि ये फ़ोन जो है आप यहाँ पे इजीली रख सकते हो, और काफ़ी बड़ा फ़ोन है मेरा, उसके बाद भी इजीली यहाँ पे आप रख सकते हो। यहाँ पे दो टाइप सी पोर्ट्स आपको दी गई हैं, अगेन आगे भी टाइप सी है, पीछे भी टाइप सी है, तो जैसे कि मैंने आगे कहा था फ्यूचर रेडी है। और यहाँ पे आपको एसी वेंट भी दिए गए हैं। अब एसी की Performance भरी गर्मी में कैसे होगी, आ, अभी तक तो ठीक लग रही है, बट कभी लंबे टाइम के लिए आएगी तब हम इसके बारे में और अच्छे से कमेंट कर पाएंगे। तो ये हो गया Rear seat का ओवरऑल एक्सपीरियंस। ऑल राइट, तो गाड़ी का कलर चेंज हो गया है, और कलर चेंज हो गया इसका मतलब गाड़ी का पावर ट्रेन भी चेंज हो गया है। ये वन लीटर वाली गाड़ी है, मतलब हज़ार सीसी टर्बो चार्ज्ड इंजन वाली है, पंद्रह सौ सीसी टर्बो चार्ज्ड इंजन वाली नहीं है। वो इसलिए क्योंकि इस वीडियो में हम सिर्फ वन लीटर ऑटोमेटिक की बात कर सकते हैं एम्बार्गो रीजंस की वजह से, आ, या फिर ये भी हो सकता है कि कंपनी को शुरुआत में सिर्फ वन लीटर का माहौल ही बनाना हो। पंद्रह सौ सीसी वाला जो इंजन है उसका प्राइस भी जो है वो थोड़ा लेट आएगा और उसके साथ में हमारा वीडियो आएगा। बट अभी हम बात करते हैं ये वन लीटर टी एस I जो इंजन है उसकी बात करते हैं। ये इंजन हम ऑलरेडी कुशाक में देख चुके हैं। ये 114 bhp के आसपास पावर निकालता है और 178 न्यूटन मीटर्स के आसपास का पीक टॉर्क निकालता है। इसके साथ में आपको दो गियर बॉक्सेस मिलते हैं, मतलब 1.5 के साथ में भी दो गियर बॉक्सेस मिलते हैं और इसके साथ में भी दो गियर बॉक्स ऑप्शंस आपको मिलते हैं। इसके साथ में आपको मिलता है एक सिक्स स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन, जिसे कि ये डी क्यू टू हंड्रेड बुलाते हैं, और आपको इसके साथ में मिलता है एक सिक्स स्पीड का torque converter unit. That's right, ये टॉर्क कन्वर्टर की जो शुरुआत है फॉक्सवैगन ग्रुप के इंडिया में देने की, ये अभी शुरुआत हुई है टू पॉइंट ओ स्ट्रैटेजी के बाद में। वो सेम गियर बॉक्स आपको यहाँ पर भी मिलता है एंड I am happy कि यहाँ पे आपको टॉर्क कन्वर्टर मिलता है, क्योंकि अब आ, मतलब वो रिलायबिलिटी पे जो क्वेश्चन हम कभी-कभी डी एस जीज पे उठा देते हैं या डुअल क्लच पे उठा देते हैं, वो टॉर्क कन्वर्टर्स के साथ में वो समस्या दूर हो जाती है। तो इसलिए यहाँ पर ये लोग टॉर्क कन्वर्टर के साथ में गए हैं।
ये पावर ट्रेन कॉम्बिनेशन में ऑलरेडी चला चुका हूँ, एक लीटर विद सिक्स स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन भी चला चुका हूँ और ये जो भी मैं चला रहा हूँ टॉर्क कन्वर्टर वाला वो भी चला चुका हूँ कुशाक में। तो क्या ये कुशाक से अलग मुझे फील हो रही है? एक्चुअली uh, यस, मुझे ये ज़्यादा मैच्योर लग रहा है इन टर्म्स ऑफ पावर जो डिलीवर हो रही है या फिर जो ओवरऑल स्मूथनेस है इंजन की, वो भी मुझे यहाँ पे ज़्यादा फील हो रही है। Now there could be n number of factors की कुशाक का वेट हो सकता है, मतलब वेट में थोड़ा बहुत दोनों में डिफरेंस आए, हालांकि प्लेटफॉर्म सेम है कुशाक वाला और ये वाला प्लेटफॉर्म बिल्कुल सेम है, बट वेट में कई बार डिफरेंस आ जाता है, तो उस वजह से पावर टू वेट रेशियो आपका अलग हो जाता है, power to torque torque to weight ratio आपका अलग हो जाता है, जिसकी वजह से वो डिफरेंस आपको जो है वो फील होने लग जाता है। ऑल्सो ट्यूनिंग भी थोड़ी बहुत अलग की गई है, जिसकी वजह से इससे ज़्यादा सेडान लाइक, मतलब comfort फोकस्ड जो ट्यूनिंग है उसकी तरफ फोकस किया गया है। ऐसा नहीं कि कुशाक में कुछ बहुत ज़्यादा डिफरेंस आता है, बट वो हल्का फुल्का जो जो चेंज है वो आपको फील होगा in terms of the way power delivers या फिर जो प्रोग्रेशन है उस हिसाब से। क्योंकि मैंने इसका मैनुअल ट्रांसमिशन नहीं चलाया है तो उसके बारे में बात नहीं कर सकते उसे क्लच एक्चुएशन वगैरह कैसा है, बट अगर टॉर्क कन्वर्टर की बात करें तो टॉर्क कन्वर्टर एक्चुअली बहुत अच्छे से काम कर रहा है इन टर्म्स ऑफ पावर जिस हिसाब से डिलीवर कर रहा है। Yes, if you expect it to be as fast as a DSG or a dual clutch transmission, that's not going to happen. But for a torque converter standard, they've done a pretty good job. मतलब आपको डेफिनेटली वो कमी कहीं पे फील नहीं होगी कि आ, कि पावर अच्छे से डिलीवर नहीं हो रही है। यस, वो क्विक शिफ्ट्स जो आप एक्सपेक्ट करते हो कि भैया मुझे थोड़ा और मिल जाए और मिल जाए, क्योंकि अगर आप फ़ॉक्सवैगन माइंडसेट से आ रहे हैं तो आपके दिमाग में यही होता है कि मेरे को एकदम क्विक शिफ्ट्स चाहिए, वो शायद आपको ना मिले DSG वाले। वो लेना है तो 1.5 लीटर का DSG आप ऑफकोर्स एक्सप्लोर कर सकते हो। That is another option, I can't talk about it, मैंने चला ली है but I can't talk about it. बाकी अगर आप को और क्विक शिफ्ट्स चाहिए तो एक चीज़ अच्छी है top of the line variant में, वो ये कि आपको पेडल शिफ्टर्स मिल जाते हैं। अब पेडल शिफ्टर्स क्या करते हैं? पेडल शिफ्टर्स बेसिकली आपको वो ऑप्शन देते हैं कि अगर आपको कभी डाउन शिफ्ट करना हो या अप शिफ्ट करना हो तो उस हिसाब से आप चीज़ें अपने हिसाब से मैनेज करो। अब अप शिफ्ट यूजुअली नहीं करते लोग टॉर्क कन्वर्टर इसीलिए लेते हैं क्योंकि उनको वो एंथुजियास्ट वाली एक बात चाहिए होती है, बट मेरे हिसाब से अगर आप जल्दी अप शिफ्ट कर लेते हो तो fuel efficiency अच्छी निकाल पाते हो, और अगर डाउन शिफ्ट करते हो तो फिर आपको वो थोड़ा बहुत फन जो चाहिए कि खटाक से आपने डाउन कर लिया एक दो गियर्स और आपको वो स्वीट आरपीएम रेंज जो चाहिए, वो जो आपको पावर चाहिए वो आपको मिल जाती है। आ, बात जब fuel efficiency की छेड़ ही दी है तो हम बात कर लेते हैं कि fuel efficiency कितनी है। Fuel efficiency एक्चुअली मतलब हमने बहुत ही ख़राब रास्तों, मतलब बहुत ही सिटी ट्रैफिक वाले रास्तों पे भी चलाया है, हाईवे पे भी चलाया है। ऑन एन एवरेज मुझे लगता है कि 11-12 के एम पी एल की fuel efficiency ईजिली दे देना चाहिए।
I don't think मैं इस पर और ज़्यादा कमेंट कर सकता हूँ। थोड़े लंबे टाइम के चलाने के बाद ही आप fuel efficiency या Mileage के बारे में ज़्यादा अच्छे से कमेंट कर पाते हो। बट मोटे मोटे तौर पर मुझे ऐसा लगता है कि on an average city plus highway Goa जैसी जगह पे जहाँ पर घाट सेक्शन है बेसिकली और छोटी रोड्स हैं, कई जगह पे ट्रैफिक थोड़ा सा ज़्यादा हो जाता है, कम हो जाता है, तो वहाँ पे हमें ग्यारह बारह के एम की fuel efficiency इसने दी है। जो सस्पेंशन है वो comfort ओरिएंटेड रखा है। कहने का मतलब जैसे ही आप गड्ढों में जाएंगे तो आपको वो थोड़ी थोड़ी Hyundai की याद आएगी कि ये Hyundai की तरफ जा रहे हैं, बट अभी भी डायनामिक्स के मामले में Hyundai से थोड़े बेहतर हैं और अभी भी हैंडलिंग के मामले में ये उनसे बेहतर हैं। बट हाँ, जैसे कि मैंने कहा सस्पेंशन को comfort फोकस रखा गया है और उसके पीछे लॉजिक सिंपल सा यही है कि इंडियन Conditions में अगर आप गाड़ी चला रहे हो, ज़्यादा स्टिफ अगर सस्पेंशन हो गया है तो बहुत अनकंफर्टेबल होता है जो भी लोग अंदर बैठे होते हैं, तो अभी आपको वो चीज़ फील नहीं होगी। So I think they have they have managed to pull it off really well. Dynamics जैसे मैंने कहा कि थोड़ा डाइल्यूट आपको करना ही पड़ता है जब आपको Ride Quality फोकस करना हो या वो comfort फोकस करना हो सस्पेंशन का, तो वो चीज़ आपको यहाँ पे फील होगी। अगर आप रैपिड के जज्बात इसे चलाने आएंगे और अगर आप एंथुजियास्ट जनता वाले हैं तो फिर आ, हो सकता है आपको लगे कि नहीं यार वो रैपिड वाली बात या Volkswagen group में पोलो या वेंटो वाली बात मिलेगी, वो थोड़ी सी डाइल्यूटेड आपको डेफिनेटली मिलेगी और वो करना शायद, मैंने कहा ना, वो स्वीट बैलेंस अचीव करने के लिए आपको करना पड़ता है। बट ओवरऑल I think मुझे लगता है कि इन्होंने ठीक ठाक काम कर दिया है। अगर स्टीयरिंग सेटअप की अगर मैं बात करूँ तो स्टीयरिंग सेटअप मुझे ऐसा लगता है अगेन जैसे कि मैंने कहा कि थोड़ा सा डाइल्यूट हुआ है डायनामिक्स, तो स्टीयरिंग में भी आपको असर फील होने लग जाता है। तो फर्मनेस अच्छी खासी स्पीड्स पे है तो आपको मिलती है, वो कॉन्फिडेंस आपको मिलता है डेफिनेटली। बट एक चीज़ जो हमने पहले नहीं देखी है कि अंडर स्टेयरी थोड़ा सा नेचर हो गया है। एक तो गाड़ी बहुत लंबी है और अगर आपको शार्प कोई टर्न्स वर्न्स लेने पड़ते हैं तो उस केस में क्या होता है कि आपको प्लान्स थोड़ा प्लान थोड़ा सा बेटर करना पड़ता है, या मान लो कि आपको कई बार क्विक यू टर्न्स लेने पड़ जाते हैं तो उस वक्त आप अगर पुराने Volkswagen mindset से आ रहे हैं तो आपको थोड़ा सा सेटल होने में टाइम लगेगा, but once you get used to it I don't think there should be a problem. एक और चीज़ जो कि मैं मिस कर गया वो है Braking. तो Braking जो है वो मुझे ऐसा लग रहा है कि थोड़ा प्रोग्रेशन की तरफ ध्यान है, वो जो बाइट है वो काफ़ी लेट आता है। एक चीज़ जो आप नोटिस करोगे वो ये कि जब आप हाई स्पीड्स पे होते हो और उस टाइम पे अगर आप टैप कर रहे हो तो उस टाइम पर तो आपके ब्रेक्स अच्छे से अप्लाई हो रहे हैं, बट अगर आप स्लो स्पीड्स होते हो तो वो जो बाइट पॉइंट है वो कई बार बहुत लेट आता है। तो 50-60 की स्पीड अगर आप करो, जैसे मैं अभी कर रहा हूँ और मैं पूरा दबा रहा हूँ, तो वो बाइट पॉइंट जो है वो थोड़ा, वो काफ़ी लेट है, तो आपको अच्छे से प्रेस करना पड़ता है। तो, तो कैमरा हिलने लगा है, मैं भी हिलने लगा हूँ क्योंकि हम थोड़े से ख़राब रास्तों पे आ गए हैं। और वो जो क्लेम है इनका कि एक सौ अस्सी M M, one seventy nine M M to be precise का ग्राउंड क्लियरेंस आपको दिया गया है, तो ये ख़राब रास्तों पे थोड़ी बेहतर हो गई है। एक्चुअली देखो, रियलिटी ये है कि सेडान्स हमेशा से अर्बन Conditions के हिसाब से बनाई जाती है, ऑफ रोडिंग के हिसाब से नहीं बनाई जाती है। तो वो वन एटी एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस आपको शहर में अगर बहुत बड़े दानवाकार कभी-कभी जो हमारे स्पीड ब्रेकर्स आ जाते हैं उनमें डेफिनेटली आपकी मदद कर देता है। हमने थोड़ी देर के लिए अभी एक थोड़ा सा स्टीप जगह पे भी गए, एक दो बड़े स्पीड ब्रेकर्स में भी देखा, कहीं पे भी अंडर बेली टच नहीं हुई है, जो कि एक अच्छी बात है एक बड़े स्पीड ब्रेकर पे भी। पर ख़राब रास्तों पे अगर आप बात करोगे तो राइड क्वालिटी यहाँ पर एक्चुअली मुझे काफ़ी मैच्योर लग रही है, जो कि पहले नहीं होता था ऐसा फॉक्सवैगन ग्रुप के साथ में, कि आप पहले जब भी भी फॉक्सवैगन की गाड़ियाँ चलाते थे तो बहुत ज़्यादा अंदर ट्रांसफर होती थी चीज़ें और थोड़ा इरिटेटिंग हो जाता था ख़राब रास्तों पे चलाना। बट अब आपको वो कॉन्फिडेंस जो है ख़राब रास्तों वाला वो थोड़ा बेहतर हो भी जाता है, comfort भी बेहतर हो जाता है, और जब आपको ऐसे शानदार रास्ते मिले तो आप वो थोड़ा बहुत मज़ा भी ले सकते हो, तो वो again balance. Alright, that's it people on the Skoda Slavia. Skoda की तरफ से उनका second serious attempt after Skoda 2.0 strategy, जो कि दिखाता है कि ये इंडियन मार्केट के लिए सीरियस हो रहे हैं। और एक भी ये भी अच्छी चीज़ हमें नज़र आती है कि जर्मन्स फाइनली इंडियन मार्केट को काफ़ी सीरियसली ले रहे हैं और मेड फॉर इंडिया प्रोडक्ट्स बना रहे हैं। वन लीटर मुझे लगता है कि ज़्यादातर लोगों के लिए सेंसिबल होने वाला है, क्योंकि हर एक चीज़ जो आपको चाहिए वो ये ऑफर कर रहा है। स्पेस मैनेजमेंट अच्छा है, ग्राउंड क्लियरेंस बड़ा है तो फ्लेक्सिबिलिटी भी आपको ऑफर हो रही है, तो वो सब चीज़ों का डेफिनेटली ध्यान रखा गया है। Performance में ठीक है, थोड़ा बहुत डाइल्यूशन हुआ है, बट अगेन मार्केट कंडीशन वैसी है कि आपको थोड़ा बहुत चेंज करना पड़ता है। तो यही है मेरे first impressions Skoda Slavia 1.1 litre के बारे में, 1.0 नहीं 1 लीटर के बारे में। आई होप आपको वीडियो पसंद आया। वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करना और शेयर करना ना भूलिए। और 1.5 लीटर का Performance रिव्यू आने वाला है चार पाँच दिन में, तो वेट कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए।